हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel cooking and home decor में पेट की चर्बी कम करने के टिप्स। नंबर एक, आंवले का जूस बाहर निकले पेट को अंदर करने में फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। आंवले में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, जो पाचन बूस्ट करने में मदद करता है। ऐसे में बेली फैट कम करने के लिए आंवले का जूस सेवन किया जा सकता है। आंवले के जूस के अलावा इसका मुरब्बा बनाकर भी खाया जा सकता है। नंबर दो, बाहर निकले पेट को अंदर करने के लिए नींबू के रस का सेवन भी अच्छा असर दिखाता है। नींबू का रस फैट पिघलाता है और पेट की चर्बी पर तेज़ी से असर दिखाता है। रोज़ाना सुबह खाली पेट हल्के गर्म पानी में नींबू का रस मिलाकर आधा चम्मच शहद डालें और फिर पिएँ। नंबर तीन, फाइबर से भरपूर मेथी के दाने भी वज़न कम करने की डाइट में शामिल किए जा सकते हैं। मेथी के दानों को रात भर भिगोकर रखें और अगली सुबह इस पानी को गर्म करें और खाली पेट पी लें। रोज़ाना इस पानी का सेवन किया जा सकता है। नंबर चार, रोज़ाना सुबह और शाम अजवाइन का पानी बनाकर पीने पर पेट पर असर दिखने लगता है। रात में तीन गिलास पानी में एक चम्मच अजवाइन के दाने डालकर उबाल लें। इस पानी को तब तक उबालें जब तक तीन गिलास से घटकर यह बर्तन में दो गिलास के बराबर बचे। अब इस पानी का एक गिलास रात में खाना खाने के आधा घंटे बाद पिएँ और बचा हुआ एक गिलास अगली सुबह पी लें। नंबर पाँच, बादाम भूख को दबाने का काम करता है, साथ ही ये दिल संबंधी बीमारियों को दूर रखने में भी मददगार है। इससे हाई फाइबर की मौजूदगी एक लंबे समय तक आपको भूख का एहसास नहीं होने देती है। ऐसे में अगर आप फैट बढ़ाने वाले स्नैक्स खाते हैं तो उसकी जगह रोस्ट बादाम का इस्तेमाल शुरू करें। नंबर छः, पेट की चर्बी कम करने के लिए तरबूज का एक बहुत आसान और कारगर उपाय है। इसमें इक्यानवे प्रतिशत पानी होता है और जब आप इसे खाने से पहले खाते हैं तो आप पहले से ही भरा हुआ महसूस करते हैं। इसमें vitamin B one, B six और सी पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होता है। हर रोज़ दो गिलास तरबूज का जूस पीने से आठ सप्ताह में पेट के आसपास की चर्बी घट जाती है। नंबर सात, आहार में प्रतिदिन अलग-अलग तरह की बीन्स का सेवन करने से भी चर्बी घटती है।
साथ ही इससे मांसपेशियाँ मजबूत होती हैं और पाचन क्रिया भी सही रहती है। बीन्स की खासियत ये है कि ये लंबे समय तक आपको हैवी फील करवाती है और ऐसी स्थिति में आप बाहर की दूसरी चीज़ें खाने से परहेज करते हैं। नंबर आठ, जीरा आसानी से मिलने वाला मसाला है और कई बीमारियों के लिए बहुत कारगर है। पेट की चर्बी कम करने का ये घरेलू उपाय कैलोरी बर्न करने में मदद करता है। एक चम्मच जीरा लें और इसे एक गिलास पानी में रात में भिगो दें, सुबह पानी पी लें। नंबर नौ, दालचीनी उन प्रमुख मसालों में से एक है जो हमें स्वस्थ बनाती है। इस मिश्रण का नियमित रूप से दिन में एक बार सेवन करें। ये उपाय वास्तव में पेट की चर्बी कम करने में मदद करता है। भुनी हुई दालचीनी को पाउडर करें और एक चम्मच पाउडर को एक छोटी कटोरी दही में मिलाएँ और खा लें। नंबर दस, लहसुन की दो से तीन कलियाँ लें, पेस्ट बना लें या इसे क्रश करें। इस पेस्ट का नियमित रूप से खाली पेट सेवन करें। पेट की चर्बी कम करने में लहसुन महत्वपूर्ण और प्रभावी भूमिका निभाता है। नंबर ग्यारह, अलसी एक एंटीऑक्सीडेंट्स है जो पेट की चर्बी कम करने में मदद करती है। अपने भोजन में अलसी का प्रयोग करें और इसका सेवन करें। नंबर बारह, अपने खाना पकाने के तेल को नारियल के तेल में बदलें। नारियल का तेल प्रभावी रूप से पेट की चर्बी को कम करता है। नंबर तेरह, वज़न कम करने के लिए शारीरिक रूप से एक्टिव रहना बहुत ज़रूरी है। आप जिम जाकर एक्सरसाइज करें या योग का अभ्यास करें या 30-40 मिनट पैदल चलें। सुनिश्चित करें कि एक्सरसाइज ज़रूर करें। इससे अधिक कैलोरी बर्न करने में मदद मिलती है। नंबर चौदह, भोजन के 10-15 मिनट बाद हर्बल चाय पिएं। आप ग्रीन टी, जीरा या सौंफ की चाय या दालचीनी आदि की चाय पी सकते हैं। इससे भोजन के बेहतर पाचन में मदद मिलती है और मेटाबॉलिज्म भी तेज़ होता है। इस तरह आप अधिक कैलोरी बर्न करते हैं। नंबर पंद्रह, व्यक्ति वज़न घटाने के लिए हर जद्दोजहद कर लेता है और फिर भी वज़न टस से मस नहीं होता। इसकी वजह नींद की कमी हो सकती है। अपनी नींद ज़रूर पूरी करें। नींद पूरी रहेगी तो सेहत भी दुरुस्त रहेगी। नंबर सोलह, प्रोटीन फैट कम करने में असरदार होता है। इससे शरीर को भरपूर ऊर्जा भी मिलती है और यह मसल्स को मजबूती भी देता है। इसके लिए अंडे, दूध और ड्राई फ्रूट डाइट में शामिल कर सकते हैं। नंबर सतारह खान पान में फाइबर की मात्रा बढ़ाई जा सकती है। फाइबर से भरपूर फल, सब्जियाँ और अन्य चीज़ें पेट को लंबे समय तक भरा रखती हैं, वज़न कम होने में मदद मिलती है। नंबर अठारह, आप कम से कम एक बार कोई मौसमी फल ज़रूर खाएँ। सेब, अमरूद और नाशपाती वगैरह साल भर मिल जाते हैं और ये फल फाइबर के भी अच्छे स्रोत हैं। फल सुबह 11 बजे के करीब और शाम 4 से 5 के बीच खाएँ। नंबर 19, हल्का गर्म पानी पीने पर पेट पर प्रभाव पड़ता है। कुछ भी खाने के 20 मिनट बाद अगर आप गुनगुना पानी पीते हैं तो इसका असर पेट पर तेज़ी से दिखेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको टिप्स अच्छे लगे, वीडियो अच्छी लगे, लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। इस तरह के ही फ्रेंड्स छोटे छोटे टिप्स होते हैं जिनको हम फॉलो करके वज़न को कम कर सकते हैं, अपने पेट की चर्बी को कम कर सकते हैं। Thanks for watching.